हेलो बच्चों, welcome back in lesson 4 the enormous turnip of rainbow class 5th with Vijay Lakshmi basic teacher. बच्चों, आप the enormous turnip lesson 4 का Hindi Anuvaad प्रीवियस वीडियो में समझ चुके हैं। आइए आज हम इसकी एक्सरसाइज कॉम्प्रिहेंशन क्वेश्चन से आरंभ करते हैं, जिसमें A B C D E ये क्वेश्चंस हैं जिसको हमने इस नोटबुक में भी नोट किया है। तो हम इन क्वेश्चंस की हिंदी और इनके आंसर्स की हिंदी इस नोटबुक से समझते हैं। First question, what did the old man plant in his farm? What क्या, ओल्ड मैन बूढ़े आदमी ने, प्लांट बोया, इन his farm अपने खेत में। उस बूढ़े आदमी ने अपने खेत में क्या बोया, क्या प्लांट किया? The old man planted some turnip seeds in his farm. बूढ़े आदमी ने प्लांटेड बोया, बेटा पास्ट इंडेफिनिट टेंस में क्वेश्चन है तो आंसर भी आपको पास्ट इंडेफिनिट टेंस में देना है, यानी प्लांट लिखा हुआ है क्वेश्चन में, बट आप आंसर दोगे तो क्या हो जाएगा, प्लांटेड, यानी सेकंड फॉर्म लग जाएगी। The old man planted some turnip seeds. Some means कुछ, turnip सीड्स यानी शलजम के बीजों को, इन his farm अपने खेत में। Why was it difficult for the old man to pull up the turnip? Why means क्यों, was था, it यह है, डिफिकल्ट कठिन, फॉर the old man बूढ़े आदमी के लिए, टू पुल अप ऊपर खींचना, the turnip यानी शलजम को, शलजम को ऊपर खींचना, बाहर ऊपर निकालना क्यों कठिन था? जैसे आप इस पिक्चर में देख रहे हो, ये बूढ़ा आदमी शलजम को ऊपर निकाल रहा है बट नहीं उसको खींच पा रहा है। ये कठिन क्यों था? The turnip was too enormous. Too means बहुत ज्यादा, एनॉर्मस बड़ा, turnip शलजम, शलजम बहुत बड़ा था, यानी the turnip was too enormous so the old man could not pull up. So इसलिए द ओल्ड मैन बूढ़ा आदमी, could not pull up नहीं खींच सका द turnip शलजम को। Who help the old man to pull up the turnip? Who means किसने, हेल्प मीन्स सहायता की, द ओल्ड मैन उस बूढ़े आदमी की, to pull up the turnip उस शलजम को ऊपर खींचने में।
तो the old man, the boy and the girl. आप एक बार इस पिक्चर में देखिए ताकि आपको ध्यान रहे। द ओल्ड मैन और the woman, next the boy and girl, ये चार लोग थे। हेल्प द ओल्ड मैन, उस बूढ़े आदमी की मदद की, किसमें? To pull up the enormous turnip, उस विशाल बड़े से शलजम को खींचने में इतने लोगों ने उसकी मदद की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Who prepared the dish of turnip? Who means किसने, प्रिपेयर्ड मीन्स तैयार की यानी बनाई, द डिश व्यंजन यानी उसकी जो सब्जी बनती है शलजम की वो किसने बनाई? The old woman prepared the dish of turnip, बूढ़ी महिला ने उस शलजम का व्यंजन तैयार किया। प्रिपेयर्ड मीन्स तैयार किया। Next question, who all ate the dish of the turnip? Who means किसने, ऑल मीन्स सबने, मतलब कौन लोग थे, किन सब लोगों ने एट, ईट के सेकंड फॉर्म है यानी खाया, the dish of the turnip, उस शलजम का व्यंजन किन किन लोगों ने खाया? The old man, the old woman, the boy and the girl ate the dish of the turnip. तो ये तो कॉम्प्रिहेंशन क्वेश्चन है बच्चों आपके ए से ई तक, है ना, यहाँ तक। इसके बाद word power, one word in each of the following sets in different from the other, circle the odd one out. जैसा कि बच्चों देखिए मैंने यहाँ पर ये पैटर्न तैयार किया है। वन वर्ड यानी एक शब्द, in each of the following sets, in each का मीनिंग प्रत्येक में, ऑफ द फॉलोइंग सेट्स यानी आगे दिए हुए set, is different from the others, दूसरों से भिन्न है, अलग है। Circle the odd one out, उसमें जो ऑड है यानी भिन्न है उसको क्या करना है, सर्किल करना है यानी गोला करना है, वृत्त बनाना है वहां पर। तो आइए देखते हैं बच्चों, बुक में भी एक नजर डालिए आप। देखिए इसमें ये ए से लेकर ई तक ये, ये सेट दिए गए हैं। फॉलोइंग सेट्स का मतलब है ये, अ, कुछ वर्ड्स हैं, इसमें शब्द लिखे हुए हैं और इनमें से एक जो है वो ऑड है यानी इस, इस समूह में, इस ग्रुप से बाहर है, उसको आपको इस तरह से सर्किल बनाना है। तो वैसे तो यहाँ सर्किल हम बना दिए हैं, लेकिन आपको हिंदी को समझते हुए इसको तैयार करना है इस एक्सरसाइज को, ताकि आप इसको स्वयं से कर सकें और कभी भूलें भी नहीं।
तो आइए इसको हम इस नोटबुक में ही देखते हैं। ये सेट्स है तो इसमें देखते हैं TURNIP, पोटैटो, टोमेटो और सनफ्लावर, कैरेट, ब्रिंजल। इतने चीजों का सेट है। तो इतनी चीजों में आप समझ चुके होंगे कि यहाँ पर सर्किल हमने सनफ्लावर में ही क्यों किया, क्योंकि TURNIP, शलजम, पोटैटो, आलू, टोमेटो, टमाटर और कैरेट, गाजर, ब्रिंजल, बैगन, ये क्या है? ये वेजिटेबल्स हैं। यानी ये सेट किसका बन गया? सब्जियों का। जबकि सनफ्लावर क्या है? ये एक फूल है। तो इस तरह से ये कैसा है? इन, इस समूह से भिन्न है, ऑड है, है ना, जिसमें हमने क्या कर दिया? गोला कर दिया। इसी तरह से दूसरा देखिए, cow, horse, goat, fox, kangaroo और मेलन। तो बच्चों ये सब क्या है? एनिमल है, है ना। काव यानी गाय, हॉर्स घोड़ा, गोट बकरी, फॉक्स लोमड़ी, कंगारू कंगारू। और मेलन किस क्या है? ये एक फ्रूट है, फल है। तो इसलिए इसमें भी गोला कर दिया। आगे बढ़ते हैं, सेट थ्री सी, banyan, नीम, पीपल, मैंगो, स्नेक और एप्पल। ये लो, ये तो सब क्या हो गए? बरगद, बेनियन, बरगद, नीम, पीपल, मैंगो और एप्पल यानी सेब। ये सब क्या है? ये पेड़ हैं, वृक्ष हैं। जबकि स्नेक क्या है? एक जानवर है, सांप। स्नेक मीन्स सांप। तो यहाँ पर इसमें हमें गोला करना हुआ, ये ऑड हो गया। नेक्स्ट डी में देखिए, रोज, लिली, सनफ्लावर, लोटस और कलीफ्लावर। तो ये क्या है? रोज, लिली, सनफ्लावर, लोटस, ये क्या है? ये फूल हैं। जबकि कलीफ्लावर क्या है? ये सब्जी है, वेजिटेबल है। तो ये ऑड है, इस सेट से अलग है, भिन्न है, इसलिए इसमें गोला है। Next peacock, parrot, lizard, crow और वुडपैकर। तो पिकॉक, मोर, पैरट, तोता, लिजार्ड छिपकली और क्रो कौवा, वुडपैकर लकड़बग्घा। तो ये क्या है? ये पक्षी हैं, जबकि छिपकली क्या है? ये एक इंसेक्ट है। तो ये कैसा है? ऑड है, यानी इस, इस ग्रुप से तो अलग है। तो ये आपका, अ, ये बर्ड पावर यानी नेक्स्ट एक्सरसाइज कंप्लीट हुई। अब बच्चों देखिए यहाँ पर Make meaningful sentences with the help of the table given below. Below means नीचे दी, गिवन बिलो का मतलब नीचे दी हुई, यानी इस टेबल में से आपको मीनिंगफुल सेंटेंसेस बनाने हैं, वाक्य बनाने हैं जिनका अर्थ हो। तो इसको भी, इस टेबल को भी बच्चों देखो मैंने यहाँ पर अपनी नोटबुक में ड्रॉ किया है और आप भी अपनी नोटबुक में ऐसे ड्रॉ कर सकते हो। यही टेबल है, एक बार आप देखिए ध्यान से, ये देखिए, है ना, ये टेबल। तो इसमें इनमें से वर्ड लेकर आपको सेंटेंस बनाना है, जो कि मैंने क्या किया है, नीचे बनाया। जैसे कि इस वाले कॉलम से फर्स्ट लेटर लिया फिश, और यहाँ से ये सेकंड लेटर लिया हमने, है। सेकंड लेटर में हम ये भी ले सकते हैं और ये भी ले सकते हैं। तो पहले हमने लिया कैन। कैन मीन्स होता है बच्चों कर सकती है या कर सकता है, कर सकता है या कर सकती है, ठीक है। तो जैसे फिश है, फिश क्या क्या कर सकती है, ये क्रियाएं हैं, हैं? इधर यहाँ पर कोई पशु पक्षी या जानवर यानी शब्द है, नाउन है, और इधर क्या है, इनकी क्रियाएं हैं। तो जो क्रिया इधर का नाउन यानी संज्ञा जो कर सकता है उसमें कैन लगेगा, और जो नहीं कर सकता है, नहीं कर सकता है उसमें क्या लगेगा, कैन नॉट लगेगा। अब क्या है, आपको सिर्फ सेंटेंस बनाने हैं। तो आप ऐसा भी कर सकते हो कि एक नाउन के साथ दो सेंटेंस भी बन सकते हैं, कैन लिखकर और कैन नॉट लिखकर। जैसे अ फिश कैन स्विम, एक मछली क्या कर सकती है, तैर सकती है। स्विम मीन्स होता है तैरना। और अ बॉय कैन वॉक, एक लड़का क्या कर सकता है, चल सकता है, है ना। A boy can talk, boy second word लिया, तो एक लड़का बात भी कर सकता है, है ना। बॉय चल भी सकता है, वॉक मीन्स चलना और टॉक मीन्स बात करना। नेक्स्ट वर्ड है अ फ्रॉग, है ना, यहाँ से ये भी लिया है अ फ्रॉग। तो फ्रॉग क्या कर सकता है, हॉप, यानी हॉप का मतलब क्या होता है, फुदकना या कूदना। Next bird, a bird can fly, चिड़िया क्या कर सकती है, उड़ सकती है।
अब बच्चों यहाँ पर एक ही डिटरमाइनर दिया गया है, है ना, ए, लेकिन वर्ड यहाँ पर नाउन दिया है एलिफेंट, तो एलिफेंट के साथ ए नहीं बल्कि क्या आएगा, एन। इसमें आप ये ऐड कर लीजिए। और ए का मीनिंग भी एक होता है, एन का मीनिंग भी एक होता है। तो an elephant, an elephant can not fly, यहाँ पर हमने यूज किया है can not. एक हाथी उड़ नहीं सकता है, है ना, तो यहाँ पर एक सेंटेंस में यूज किया है can not. इस तरह से बच्चों देखिए यहाँ से हमने कुछ सेंटेंस बनाए हैं, आप और भी सेंटेंस बना सकते हो कि इधर जो नाउन दी, दिया गया है उससे यहाँ पर वर्ब का यूज करके कि वो कौन सा काम कर सकता है कौन नहीं कर सकता है, वहां पर आपको इस तरह से कैन लगा देना है और जो काम नहीं कर सकता है इधर का नाउन वहां पर can not लगा देना है। तो ये थी आपकी एक्सरसाइज इस बुक की। और इसके बाद देखिए ये एक एक्टिविटी दी गई है बच्चों, इसमें यहाँ पर कुछ वेजिटेबल्स दी गई हैं और उनकी स्पेलिंग भी दी गई हैं। यहाँ पर इसमें अल्फ़ाबेट का चार्ट बना दिया है, तो आपको इसमें से ढूंढनी है स्पेलिंग, जैसे कि कैरेट है ना, तो कैरेट के लिए आपको इसमें इस पजल है इसमें ढूंढना है, जैसे C A double R O T, और यहाँ पर ढूंढ के क्या करना है, सर्कल बना देना है इस तरह से, यानी गोला बना देना है। ऐसे ही पोटैटो, ये P O T A T O, अगर आपको स्पेलिंग नहीं भी आती है तो इन सब्जियों के सामने स्पेलिंग लिखी हुई है, तो आप इसको देखकर बस आपको ढूंढना है और उसके बाद में याद भी करना है। तो बच्चों उम्मीद है आपको ये एक्सरसाइज अच्छे से समझ में आई होगी और आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और इसी तरह से अपने नेक्स्ट चैप्टर को रीड करने के लिए और इसकी एक्सरसाइज को समझने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।